नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो है हिंदी माध्यम स्टूडेंट्स के लिए। There are so many students जिनको structuralism समझने में टेंशन होती है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर लिटरेरी थ्योरी अगर कोई हिंदी में समझा दे तो जल्दी समझ में आएगा, तो क्यों ना लिटरेरी थ्योरी को हिंदी में समझाया जाए और हिंदी में समझाते हुए Vineet Pandey स्टाइल में समझाया जाए। जी दोस्तों, हम बात कर रहे हैं structuralism की। Structuralism का जैसे ही नाम आता है बहुत सारे बच्चे घबरा जाते हैं कि structuralism, Deconstruction, post structuralism समझ नहीं आता कहां से स्टार्ट हुआ, कैसे खत्म हुआ।
अरे कहना क्या चाहते हो?
दोस्तों, structuralism का सिंपल सा एक मतलब है कि आप जो भी कुछ लिखते हैं, कहते हैं, यानी कि जब आपकी लैंग्वेज, आपकी भाषा, चाहे वो एक किताब में हो, चाहे वो एक पैराग्राफ में आप बोल रहे हो खुद, या आपका अपना कोई कथन हो, जब बहुत सारे शब्द, बहुत सारी लाइंस एक ऑर्डर में अरेंज की जाती हैं, वो एक स्ट्रक्चर बन जाता है। और उस स्ट्रक्चर का जब प्रॉपर स्ट्रक्चर बनता है, उस स्ट्रक्चर का अपना एक मीनिंग अलग हो सकता है। आपकी पहली लाइन का मीनिंग कुछ और हो सकता है, आपकी दूसरी लाइन का मीनिंग कुछ और हो सकता है, लेकिन जब पहली लाइन, दूसरी लाइन, दसवीं लाइन, बारहवीं लाइन, ये सब एक साथ इकट्ठी होती हैं और एक प्रॉपर पैराग्राफ बनता है, प्रॉपर स्ट्रक्चर बनता है, तो उन सभी लाइंस का आपस में एक लैंग्वेज इंटरप्ले होता है और उसके बाद जो मीनिंग जनरेट होता है उसे स्ट्रक्चरलिस्ट फिलॉसफी में स्ट्रक्चरलिस्ट मीनिंग कहते हैं।
क्या हो क्या रहा है ये समझ नहीं आ रहा।
मुझे लगता है शायद आपको लगा होगा कि सर ये तो अभी भी टफ लग रहा है, थोड़ा सा ऊपर से जा रहा है। तो एक काम करते हैं, structuralism क्या है और स्ट्रक्चरलिस्ट फिलॉसफी क्या है, ये आपको समझाने के लिए मैंने दो मेहमान बुलाए हैं। जी हाँ दोस्तों, ये दो मेहमान आपको structuralism बहुत आसान तरीके से समझा देंगे। आपको सिर्फ फोकस करना है और आपको इस वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और कमेंट में तो जरूर ही बताना कि मेरे जो दोनों मेहमान थे उन दोनों मेहमानों ने आपको structuralism अच्छे से समझाया या नहीं। तो हम इनवाइट करते हैं
Ladies and gentlemen, please welcome.
Amitabh Bachchan को और हमारी मौसी को। सो, दोस्तों, सदी के महानायक Amitabh Bachchan हमारे मेहमान हैं और हमारी मेहमान है मौसी। क्या आप जानते हैं Sholay फिल्म का ये बहुत ही खूबसूरत सा सीन है।
यार पार्टनर, मेरा एक काम कर दे। क्या? वो बसंती है ना, उसकी मौसी के पास जाकर मेरे रिश्ते की बात कुछ इस ढंग से कर कि मौसी शगुन लेके आ जाए।
आप ऐसे जिन लोगों ने Sholay पिक्चर देखी है या आपके पेरेंट्स ने, वो इस सीन को भली भांति पहचानते होंगे। आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को अपने पेरेंट्स को भी जरूर दिखाइएगा और उन्हें बताइएगा कि ये है हमारे Vineet Sir और ये Vineet Sir का स्टाइल है। तो दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे कि Amitabh Bachchan Sholay मूवी में जो कि जय का किरदार निभा रहे हैं, मौसी से क्या बात कर रहे हैं और कैसे बात कर रहे हैं। Amitabh Bachchan है, रिश्ता लेके आए हैं अपने दोस्त वीरू का, यानी कि धर्मेंद्र का, और वो चाहते हैं कि मौसी इस रिश्ते के लिए हाँ कर दे। अब हम बात करेंगे Amitabh Bachchan, मौसी और इनके डायलॉग्स की। सो दोस्तों, मौसी बोलती हैं, अरे बेटा बस इतना समझ लो कि घर में जवान बेटी सीने पर पत्थर के सिल की तरह होती है, बसंती का ब्याह हो जाए तो चैन की सांस लूं।
अब Amitabh Bachchan, हाँ सच ही कहा मौसी आपने, बड़ा बोझ है आप पर। लेकिन बेटा इस बोझ को कोई कुएं में तो फेंक नहीं देता, बुरा नहीं मानना, इतना तो पूछना ही पड़ता है कि लड़के का खानदान क्या है, उसके लक्षण कैसे हैं, कमाता कितना है। कमाने का तो यह है मौसी कि एक बार बीवी बच्चों की जिम्मेदारी सर पे आ गई तो कमाने भी लग जाएगा। तो क्या कुछ भी नहीं कमाता? नहीं नहीं, मैंने ये कब कहा मौसी, कमाता है, लेकिन अब रोज रोज तो आदमी जीत नहीं सकता ना, कभी हार भी जाता है बेचारा। हार जाता है? हाँ मौसी, अब ये कमबख्त जुआ चीज ही ऐसी है, अब मैं क्या कहूँ। है तो क्या जुआरी है? छी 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 मौसी, वो और जुआरी, ना ना ना, वो तो बहुत ही अच्छा और एक नेक लड़का है। लेकिन मौसी एक बार जो शराब पी ली ना, फिर अच्छे बुरे का कहाँ होश रहता है। हाथ पकड़ के बिठा लिया किसी ने तो लगा जुआ खेलने। अब इसमें बेचारे वीरू का क्या दोष। ठीक कहते हो बेटा, जुआरी वो, शराबी वो, लेकिन उसका कोई दोष नहीं। मौसी आप तो मेरे दोस्त को गलत समझ रही हैं, वो तो इतना सीधा और भोला है। अरे बसंती से उसकी शादी करके तो देखिए, ये जुए और शराब की आदत तो दो तीन दिन में छूट जाएगी। अरे बेटा मुझ बुढ़िया को समझा रहे हो, ये शराब और जुए की आदत किसी की छूटी है आज तक? मौसी आप तो वीरू को नहीं जानती, विश्वास कीजिए वो इस तरह का इंसान नहीं है। एक बार शादी हो गई तो वो उस गाने वाली नाचने वाली के यहाँ जाना बंद कर देगा, बस शराब अपने आप छूट जाएगी। हाय, बस यही एक कमी रह गई थी। तो क्या किसी गाने वाली के घर भी आना जाना है? तो इसमें कौन सी बुरी बात है मौसी, गाना सुनने तो राजा महाराजा ऊंचे ऊंचे खानदान के लोग जाते थे। हाँ अच्छा, तो बेटा ये भी बताते जाओ कि तुम्हारे ये गुणवान दोस्त किस खानदान के। बस मौसी, खानदान का पता चलते ही आपको खबर कर देते हैं। एक बात की दाद दूंगी बेटा, भले सौ बुराइयां हैं तुम्हारे दोस्त में, फिर भी तुम्हारे मुंह से उसके लिए तारीफें निकलती हैं।
अब क्या करूं मौसी, मेरा तो दिल ही कुछ ऐसा है।
तो क्या ये मैं रिश्ता पक्का समझूं? पक्का? भले सारी जिंदगी लड़की कुमारी बैठी रहे, लेकिन मैं ऐसे आदमी से बसंती को नहीं ब्याहने वाली। सगी मौसी हूं, कोई सौतेली माँ नहीं। अजीब बात है मौसी, मेरा इतना समझाने के बाद भी आपने इनकार कर दिया।
बेचारा वीरू न जाने क्या करेगा।
कट जाऊंगा, फन जाऊंगा, मर जाऊंगा।
सो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, आई होप मेरी डबिंग थोड़ी बहुत अच्छी लगी। I am sure बहुत अच्छी तो शायद नहीं लगी होगी। लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। और दोस्तों, Amitabh Bachchan जय के नाम से अपने दोस्त वीरू के लिए अच्छी बातें ही कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि अच्छी बातें हों, लेकिन स्ट्रक्चरल फिलॉसफी ये है कि वो जुआरी है, वो शराबी है, उसका नाचने वाले के यहाँ जाना है, और मौसी ने अपना अंडरस्टैंडिंग वहां से निकाला। तो देखिए किस तरह से शब्दों के साथ खेला जा रहा है, इसे लैंग्वेज इंटरप्ले कहते हैं। Amitabh Bachan दिखा ये रहे हैं कि वो दोस्तों की तारीफ कर रहे हैं, दोस्त के बारे में अच्छा अच्छा बोल रहे हैं, लेकिन मौसी ने कनेक्ट किया हर एक डायलॉग को। शराबी, जुआड़ी, खानदान का नहीं पता, अनएम्प्लॉयड है और एक नाचने वाले के यहाँ जाते हैं। This is called structuralism. और मौसी का अंतिम मीनिंग क्या है, क्या कहती है मौसी? मौसी कहती अरे बेटा सगी मौसी हूं, सौतेली मां तो नहीं। मौसी ने कर दिया रिश्ता कैंसिल। जी हाँ दोस्तों, दिस इज कॉल्ड structuralism. जो यहाँ पे लैंग्वेज गेम है, जहां पे Amitabh Bachan बोल इस तरह से रहे हैं कि वो तारीफ कर रहे हैं, लेकिन वो इनडायरेक्टली मौसी को हिंट दे रहे हैं, that is called language interplay. Plus दोस्तों यहाँ पे सोशियोलेक्ट की बात भी है। सोशियोलेक्ट की बात कैसे है? जुआरी, शराबी या नाचने वाली के यहाँ जाना, Amitabh Bachan कनेक्ट कर रहे हैं महाराजाओं से, राजाओं के जो शौक थे वो एक तरह से इसको हिस्टोरियो लिंग्विस्टिक्स से कनेक्ट कर रहे हैं, सोशियो लिंग्विस्टिक्स से कनेक्ट कर रहे हैं। लेकिन मौसी का अपना सोसाइटी है, मौसी को पता है कि लड़की की शादी उस घर में करनी चाहिए जहां लड़का सभ्य हो और इन सब चीजों से दो परे हो। तो दोस्तों अगर ये प्रेजेंटेशन मैंने आज पहली बार अपने यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो के लिए छोटा सा प्रयास किया कि मैं कुछ आवाज में डबिंग करूं, थोड़ा सा एंटरटेन करने की कोशिश की, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक अगर आप करेंगे तो वो मेरे लिए सिर्फ एक छोटा सा पुरस्कार होगा जिसे मैं जरूर चाहूंगा। और दोस्तों शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much.